हालो दोस्तोब स्वागेताँ आपका यूट्यूब चेनल स्पैशल तढगा में आज हम बनाएंगे मिलक पाउडर से पेडे बनानी के आप इसकी जगे रिफाइंड ओयल भी ले सकते हो आधी कटोरी से थोड़ी से ज्याद आमने चीनी पावडर लिया एक बावल में दो कटोरी मिल्क पावडर डालेंगे इसमें एक कटोरी दूट डालेंगे इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें कोई भी लंप्स वगरा ना हो हम इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है इसमें हम चीनी का पावडर डालेंगे इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको में अच्छे से मिट्स कर लिया इसमें कोई भी लंस वगरा नहीं है यह इस पर कडाई को अमने गरम होने के लिए रख दिया है इसमें हम दो चम्मच देसी गी डालेंगे गी को मेल्ट होने दे अब इसमें बैटर डालेंगे पिल्क पावडर का अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स कर लिया है इसको मेडियम फ्लेम पर इस तरीके से चलाते रहेंगे जब तक हमारा मावा नहीं बने इसी तरह से चलाते रहेंगे बहुती जल्दी बन जाता है पेडा मारा थोड़ा थोड़ा गाड़ा भी होने लगए मारा मिल्क पावडर आप देख रहे हो मारा मिल्क पावडर थोड़ा सा गाड़ा हो गया लेकिन हम इसको ओर चलाना है ओर थोड़ा सा टाइट करना है जब तक ये मावा कडाई को छोड़े तब तक हमी चलाते रहना है कडाई के चिपके नहीं मावा आप इसको इसी तरह बिलाते रहे हैं आप देख रहे हो मावा मारा कडाई के नहीं चीपक रहा है कडाई को छोड़ चुका है मावा आप देख रहे हो मावा मरा कडाई पे बिल्कुल भी नीचे पक रहा है अब हमें गैस को बंद कर देंगे इसमें इसमें हम इलाइची पाउडर डालेंगे इसको भी अच्छे सा मिक्स कर लेंगे इसको थंडा होने के लिए रख देंगे इसको में बावल में निकाल लेंगे इक बावल में निकाल लिए इसको आधे गंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे हạt पर थंडा हो चुका है हाथों पर हम ठोड़ा सगी लगाएं पुल्सको मिक्स कर नरम करने क लिए का मिधी स्वीए हम एक इस पूंन लिये कि उसनापस हम पड़े बिनाएंगे जिसंए कैन एक समान पड़े होया हमारे छोटे बड़ी नाओं इस तरीक नुचन 빠ze बहुंत और गोल्गल से हलका सा इसके ऊपर प्रेस कर देंगे इसा तरिके से इसका में बैट में निकाल लेंगे इस तरिके से । इसी तर में सारे पेडी बना लिये हैं इसके उपपर हम ड्राइफूर्स डाल देगे मैं यापर पिस्त डाल रही हैं इनके उपर अब कुछ भी और दीजें बदान काजु अगर है कुछ भी ड्राइफूर्स आप देख रहे हैं कितने अच्छे बने हमारे पेड़े आपको मैं एक पेड़ा तोड़ के बतारू किस तरीके की पेड़ी बने हमारे आप देखेरो इसको बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है